राश्ट्री स्वहन सेवक संग के प्रमुख डॉक्टर मोहन भागवत को दिल्ली के चीफ इमाम डॉक्टर उमर एहमद इलियासी ने राश्ट पिता और राश्ट रिशी कहा है RSS प्रमुक ने डॉक्टर उमर अहमद इल्यासी के बुलावे पर उतरी दिल्ली में मदर्सा ताजवी दुल कुरान का दौरा किया राश्रिय स्वयन सेवक संग के प्रमुक मोहन भागवर दिल्ली के इमाम हाउस पहुँचे और मस्जिद के बंद कबरे में चीफ इमाम डॉक्टर उमर अहमद इल्यासी के साथ रहे किसी मुस्लिम धार्मिक संगचन के प्रमुक से आरेसेस चीफ की मस्जिद में ये पहली मुलाकात थी इस मुलाकात के बाद डॉक्टर इल्यासी ने कहा कि हमारा जीये ने एक ही है सिर्फ इबादत करने का तरीका अलग है RSS प्रमुख ने हमारे बुलावे पर उत्तरी दिल्ली में मदर्सा ताजविदुर कुरान का दौरा किया था और वे बच्चों से भी मिले डॉक्टर इल्यासी ने मोहन भागवत को राश्रुपिता और राश्रुरिशी बताया है उन्होंने कहा ये बहुत अच्छी बात है इस मुलाकात के बारे में सभी को अच्छा ही सोचना चाहिए ये देश के लिए अच्छा पैगाम है इमाम हाउस में मोहन भागवत का आना हम सब के लिए सौभाग्य और खुशी की बात है मोहन भागवत हमारे राष्ट रिशी है वे इस तेश के राष्ट पिता है राष्ट पिता का हमारे पास आना खुशी की बात है मुझे लगता है कि यही महबत का पैगाम हमें सभी को देना चाहिए राष्ट पास आना खुशी है आप देख रहे हैं दखल न्यूज